नमस्ते। उत्तरी भारत के कार्तिक कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि के दिन धनतेरस का पर्व पूरी श्रद्धा व विश्वास से मनाया जाता है। देव धन्वंतरी के अलावा इस दिन देवी लक्ष्मी और धन के देवता कुबेर और यमराज के पूजन की परंपरा है। समुद्र मंथन के समय बहुत ही दुर्लभ और कीमती वस्तुओं के अलावा शरद पूर्णिमा का चंद्रमा, कार्तिक द्वादशी के दिन कामधेनु गाय, त्रयोदशी तिथि के दिन धन्वंतरी और कार्तिक मास की अमावस्या तिथि को भगवती लक्ष्मी जी का समुद्र से अवतरण हुआ था। यही कारण है कि दीपावली के दिन लक्ष्मी जी की पूजन और उसके दो दिन पहले त्रयोदशी को भगवान धन्वंतरी का जन्म दिवस धनतेरस के रूप में मनाया जाता है। इस दिन का विशेष महत्व है। आयुर्वेदा के जनक भगवान धन्वंतरी की पूजा से भी है। भगवान विष्णु के अवतार के रूप में समुद्र मंथन के समय भगवान धन्वंतरी अमृत कलश लेकर प्रकट हुए थे। इसकी चार भुजाएं हैं, जिनमें से दो भुजाओं में वे शंख और चक्र धारण किए हुए हैं। दूसरी दो भुजाओं में औषधि के साथ वे अमृत कलश लिए हुए हैं। ऐसा माना जाता है कि यह अमृत कलश पीतल का बना हुआ है, क्योंकि पीतल भगवान धन्वंतरी की प्रिय धातु है। भगवान धन्वंतरी आयुर्वेद के जनक होने के साथ साथ ही उन्होंने इस ब्रह्मांड में उत्पन्न औषधियों के गुण अवगुण के आधार पर इसके प्रयोग बतलाए हैं। आयुर्वेदा पद्धति से इलाज करने वाले वैद्य धनतेरस के दिन भगवान धन्वंतरी की पूजा करते हैं। इस दिन खरीदी गई कोई भी वस्तु शुभ फल प्रदान करती है और लंबे समय तक चलती है। लेकिन अगर भगवान की प्रिय वस्तु पीतल की खरीदारी की जाए तो इसका तेरह गुना अधिक लाभ मिलता है। क्यों करें खरीदारी? लेकिन इस दिन खरीदी गई कोई भी वस्तु शुभ फल प्रदान करती है और लंबे समय तक चलती है। लेकिन अगर भगवान की प्रिय वस्तु पीतल की खरीदारी की जाए तो इसका तेरह गुना अधिक लाभ मिलता है। क्यों करें खरीदारी? धनतेरस के दिन खरीदारी करने का भी महत्व है। इस दिन रत्न, आभूषण, जमीन, घर, प्रतिष्ठान में वैभव, विलासिता को बढ़ाने वाले सामान की खरीदारी करने का महत्व है। इस दिन जमीन खरीदना या मकान बनाने के लिए नींव का पूजन करने से महत्व है। पंडित राजेंद्र किरारू कहते हैं कि माना जाता है कि इस दिन की गई खरीद अक्षय मानी जाती है और इसका कई गुना बढ़ोतरी के रूप में प्राप्त होता है।
इस दिन घर के प्रतिष्ठान में भगवान कुबेर की पूजा करनी चाहिए, साथ ही श्री सूक्त का पाठ करनी चाहिए। लेकिन बर्तन की खरीदारी के वक्त कुछ सावधानियों का ध्यान भी रखना ज़रूरी है। घर पर खाली बर्तन कभी न लाएं, इससे घर लाने पर पानी से भर दें। पानी को भाग्य से जोड़ा देखा जाता है। इससे आपके घर में समृद्धि और संपन्नता का वास रहेगा। इस दिन स्टील के बर्तन नहीं खरीदने की सलाह दी जाती है। स्टील व लोहे के अलावा कांच के बर्तन भी खरीदने से बचना चाहिए। धनतेरस के दिन समृद्धि के प्रतीक के तौर पर ये चीज़ें खरीदना शुभ माना जाता है, जैसे कि सोना, चांदी, धातु की बनी लक्ष्मी गणेश की मूर्तियाँ और नए बर्तन। कैसे करें पूजा विधि? धनतेरस के दिन शुभ मुहूर्त में धन्वंतरी देव के साथ माँ लक्ष्मी और कुबेर देवता की तस्वीर या मूर्ति स्थापना करें। इसके बाद कुबेर देव और धन्वंतरी देव की पूजा करें। फिर घी का दीपक जलाएं और शाम में द्वार पर दीपक जलाएं। धनतेरस से धन्वंतरी देव को पीली मिठाई प्रसाद के रूप में भोग लगाएं। उसके बाद मंत्रों का जाप करें और आरती से पूजा विधि संपन्न करें।